तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MP patwari परीक्षा 2023 17 अप्रैल शिफ्ट वन का एग्जाम एनालिसिस, जहां पर आज हम कवर करने वाले हैं Hindi, English, math, reasoning, GK, science, computer और मैनेजमेंट के बहुत सारे प्रश्नों को। आज के जो प्रश्न हैं वो हमको भेजे हैं राहुल धाकड़ जी ने, रायसेन के निवासी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका राहुल धाकड़ जी, इन्होंने बहुत सारे प्रश्न हमारे पास में भेजे हैं। इसके अलावा आपका भी अगर अगली किसी शिफ्ट में एग्जाम है तो आप भी अपने प्रश्नों को अपने नाम के साथ में seven zero five two five four seven double zero three पर भेज सकते हैं एग्जाम के एक घंटे के अंदर अंदर। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। आज कौन कौन से प्रश्न आए हैं चलिए बताते हैं आपको। वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। लास्ट में हम आपको आज ये भी बताने वाले हैं कि टॉप फाइव स्कोरर आज हमको कितने मिले हैं, किसके टॉप फाइव स्कोर आए हैं, साथ ही साथ में किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आए हैं ये भी हम आपको बताने वाले हैं, और आज की शिफ्ट का कट ऑफ कितना जा सकता है ये भी हम आपको बताने वाले हैं वीडियो के अंत में। तो शुरू से अंत तक जरूर बने रहिएगा। आइए शुरुआत करते हैं। उसके अलावा एक बात और बता दें, राहुल धाकड़ जी ने हमको ये बताया कि सर आपके पंद्रह मार्च से अब तक वाली जो आपने वीडियो बनाई थी उसमें से बहुत सारे प्रश्न रिपीट हुए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद उन्होंने कहा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। तो देखिए, कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? कई बार हमने आपको ये प्रश्न रिपीट करा है, कई बार इसके बारे में समझाया है। आइए एक बार आपको आज फिर से हम बता देते हैं। तो अठारह सौ पिचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी। किस किसने स्थापना कराई थी चलिए देख लेते हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिकतर जिसे कांग्रेस के नाम से जाना जाता है, भारत के प्रमुख राजनीतिक दलों में से एक है। कांग्रेस की स्थापना ब्रिटिश राज में 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी में हुई थी। ठीक है, इसके संस्थाप संस्थापकों में ए ओ ह्यूम, दादा भाई नौरोजी, दिनेश वाचा, ये लोग जो है प्रमुख थे। बात करते हैं मुंबई की गोकुल दास तेजपाल महाविद्यालय में कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पिचासी में अट्ठाईस दिसंबर के दिन। ठीक है, व्योमेश चंद्र बनर्जी पहले अध्यक्ष थे। इसके अलावा दादा भाई नौरोजी को grand old man of India कहा जाता है। यह प्रश्न कई बार पूछा गया है, आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक मेरे भाई जरूर कर देना, आप कहना नहीं पड़ेगा ना, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए, विश्व का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल कौन सा है, ये तो पूछा नहीं गया था। आज पूछा गया है कि विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है। तो बहुत सारे लोग इसमें सहारा लगा करके आए हैं, लेकिन सहारा मेरे भाई गलत आंसर है। सहारा जो है वो सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है। अगर सबसे बड़ा मरुस्थल की बात करते हैं तो वो अंटार्कटिका मरुस्थल जो है, अगर ऑप्शन में अंटार्कटिका मरुस्थल दिया गया था तो वही आपका आंसर था। अगर अंटार्कटिका नहीं है उसके बाद सहारा दिया है तब आपका सहारा सहारा जो है आंसर होगा। अब ऑप्शन में क्या था कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, ठीक है। चलिए, सबसे बड़ा मरुस्थल अंटार्कटिका मरुस्थल है। सहारा विश्व का विशालतम गर्म मरुस्थल है। सहारा नाम रेगिस्तान के जो अरबी शब्द सहारा से लिया गया है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है मरुस्थल। विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला जो मरुस्थल है ये कई बार पूछा गया, तो थार मरुस्थल जो है वो विश्व का सबसे बड़ा आबादी वाला मरुस्थल है। ठीक है, गोबी मरुस्थल कहाँ पर, यह भी पूछा गया, तो गोबी मरुस्थल मंगोलिया में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। भारत में कौन सा मरुस्थल है, तो थार मरुस्थल का जो भाग है वो अपने राजस्थान में पाया जाता है। ठीक है, अगला देखिए, गीतांजलि किसकी रचना, ये भी कई बार हमने कराया है, ठीक है, आज फिर से आ गई है। तो गीतांजलि रविंद्रनाथ टैगोर की रचना है। रविंद्रनाथ टैगोर की कौन कौन सी रचना है एक बार आइए फिर से आपको करा देते हैं। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ पंद्रह मार्च से अब तक वाली वीडियो जरूर देख लेना, बहुत सारे प्रश्न वहां से रिपीट हो रहे हैं। बस आपको इतना सर्च करना है Success junction 15 March till now बस, या फिर Success junction 15 मार्च भी आप सर्च कर लेंगे तो भी आपके सामने वो वीडियो आ जाएगी, ठीक है। वैसे हम इस वीडियो के लास्ट में आपको इसी स्क्रीन पर ही वो वीडियो देखने को मिल जाएगी। चलिए, रविंद्रनाथ टैगोर इसका सही आंसर है। देखिए तो रविंद्रनाथ टैगोर ने कालजयी रचना गीतांजलि लिखी। साल 1913 में वह साहित्य का नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले गैर यूरोपीय और पहले एशियाई थे। एशिया के साहित्य के अलावा चित्रकला और संगीत के क्षेत्र में भी महारत रखने वाले टैगोर की प्रमुख रचनाएं गीतांजलि, चोखेर बाली, गोरा, घरे बाइरे, काबुलीवाला और चार अध्याय समेत ढेरों बेहद चर्चित चर्चित जो है रचनाएं वो इनकी है गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी की, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूर्णतः डिजिटल बैंकिंग वाला पहला राज्य कौन सा है? करंट अफेयर से यह प्रश्न आया है। करंट अफेयर वाली वीडियो में हमने इसको कवर कराया है। ये प्रश्न आपका जो है नवंबर दिसंबर वाली करंट अफेयर से है, तो नवंबर दिसंबर वाली करंट अफेयर जरूर देख करके जाना। तीन वीडियो हमने करंट अफेयर की बनाई है, सर्च कर लेना current affair by success junction, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। सही आंसर है केरल। कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए, मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने शनिवार को केरल को पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग लागू करने वाला देश का पहला राज्य घोषित किया है। केरल राज्य के सभी जिलों में कम से कम एक बचत और चालू खाते को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य है। यानी कि सबसे ज़्यादा जो डिजिटल बैंक खाते हैं, पूर्णतः डिजिटल बैंक खाते कहाँ पर हुए हैं, तो केरल में पूर्णतः डिजिटल बैंक खाते हुए हैं। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? तो पिनाराई विजयन जो हैं वो केरल के मुख्यमंत्री हैं, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। दांतों का पीला रंग क्यों होता है, किसकी वजह से दांतों का पीला रंग होता है? तो कैल्शियम की कमी की वजह से दांतों का रंग जो है वो पीला हो जाता है। देखिए, कैल्शियम आपके दांत स्वस्थ के लिए आवश्यक विटामिनों में से एक है। यह दांतों और हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने में मदद करता है और यह जबड़े की हड्डी के खराब होने वाले दांतों को भंगुर या उम्र के साथ साथ पीला होने से रोकता है। कैल्शियम की कमी से दांतों में मलिनीकरण के साथ साथ दांतों का रंग भी खराब हो जाता है और दांत भी आपके खराब हो जाते हैं। तो कैल्शियम की कमी की वजह से दांतों का रंग पीला हो जाता है। देखिए अगला प्रश्न, ये भी हमने आपको कई बार रिपीट कराया है, दो तीन बार तो पूछा जा चुका है। प्रवासी भारतीय दिवस 2023 के मुख्य अतिथि कौन थे? स्पोर्ट्स का वो आपकी जो जनवरी वाली करंट अफेयर है उसमें हमने इसको कवर कराया है। सही आंसर है गुयाना के जो राष्ट्रपति हैं वो इस बार प्रवासी भारतीय दिवस 2023 के मुख्य अतिथि थे। देखिए, भारत के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 9 जनवरी 2023 को पीबीडी सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे और गुयाना के सहकारी गणराज्य के राष्ट्रपति महामहिम डॉक्टर मोहम्मद इरफान जो हैं, डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली मुख्य अतिथि के रूप में हैं और सूरीनाम गणराज्य के माननीय राष्ट्रपति महामहिम श्री चंद्रिका प्रकाश संतोखी विशेष सम्मानित अतिथि के रूप में सम्मेलन को संबोधित करेंगे। यानी कि मुख्य अतिथि कौन थे? तो गुयाना के राष्ट्रपति थे डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली, ठीक है। और यही प्रश्न आपका एक बार और पूछा जा चुका है, दो तीन बार ये रिपीट हो चुका है, तो इसको अपने दिमाग में रख करके जाना और जनवरी फरवरी वाली करंट अफेयर देख लेना, ठीक है ना। वहाँ पर हमने बहुत सारे क्वेश्चन कवर कराए हैं जो कि आपके एज it is आपके एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। इस वर्ष की थीम क्या थी? थीम भी हमने कवर कराई है। तो थीम है प्रवासी अमृतकाल में भारतीय प्रगति के जिम्मेदार, जो है वो इस वर्ष की थीम रही है प्रवासी भारतीय दिवस की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ है ये आपसे पूछा गया है और जो स्टेटमेंट वाले प्रश्न थे स्टेटमेंट में जो है आपका ऑप्शन दिया हुआ था। तो चलिए मिश्रित अर्थव्यवस्था आपको पूरी समझा देते हैं।
एक मिश्रित अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जो अलग अलग मार्केट एवं आर्थिक योजनाओं का मिश्रण है, जिसमें निजी क्षेत्र और राज्य अर्थव्यवस्था का निर्देशन करते हैं, या फिर एक ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें सार्वजनिक स्वामित्व तथा निजी स्वामित्व का मिश्रण हो, यानी कि प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों एक साथ मिलकर के जहाँ पर काम करती हैं वहाँ हम उसको मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। भारत जो है अपना वो मिश्रित अर्थ अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा उदाहरण है आपका भारत, ठीक है। याद रखना कई बार पूछा गया है कि भारत में कौन सी अर्थव्यवस्था लागू की गई है, तो याद रखना भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था लागू की गई है। कई बार यह प्रश्न एसएससी में पूछा गया है। आगे बढ़ लेते हैं। ग्वालियर उच्च न्यायालय जो खंडपीठ है अपनी, ग्वालियर उच्च न्यायालय की, मतलब ग्वालियर की जो खंडपीठ है, जबलपुर उच्च न्यायालय की जो खंडपीठ ग्वालियर है, ठीक है ना, इसका पुराना नाम क्या था ये पूछा गया, तो इसका नाम सिटी हॉल था, ठीक है। चलिए देखते हैं कब इसकी स्थापना की गई थी। तो राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा इक्यावन की उपधारा दो द्वारा प्रदत्त शक्तियों के प्रयोग में अट्ठाईस नवंबर उन्नीस सौ अड़सठ को जारी राष्ट्रपति अधिसूचना द्वारा इंदौर तथा ग्वालियर में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थायी पीठों का जो है स्थापना की गई थी। कब? 28 नवंबर उन्नीस सौ अड़सठ को जो है ये जबलपुर उच्च न्यायालय की खंडपीठ ग्वालियर और इंदौर में खोली गई थी, ये आपको याद रखना है। ग्वालियर वाली जो खंडपीठ है इसका पुराना नाम सिटी हॉल हुआ करता था। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसा नहीं है कि प्रश्न नहीं आ रहे हैं एमपी से, एमपी से ही प्रश्न आ रहे हैं, ठीक है। ग्वालियर का पुराना नाम याद रखना, तो ग्वालियर का पुराना नाम गोपगिरी था, आपको पता ही होगा। अगला प्रश्न, मृणालिनी साराभाई का संबंध किससे है? तो ये एक नृत्यांगना थी मृणालिनी साराभाई। आइए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो मृणालिनी साराभाई भारतीय शास्त्रीय नृत्य के सबसे ज़्यादा पहचाने जाने वाले चेहरों में से एक थी। वह भरतनाट्यम और कथकली में एक विशेषज्ञ नर्तक थी और साथ ही साथ एक नृत्य निर्देशन और नृत्य प्रशिक्षक भी थी, ठीक है। तो याद रखना ये भरतनाट्यम और किससे, कथकली, इन दोनों से संबंधित है मृणालिनी साराभाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेल रिमूवर में किसका प्रयोग किया जाता है? जो नेल पॉलिश होती है उसको रिमूव करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो एसीटोन का प्रयोग किया जाता है नेल रिमूवर के लिए, ठीक है। देखिए एसीटोन जिसे प्रोपेनॉन भी कहा जाता है एक कीटोन है और यह नेल पॉलिश रिमूवर का मुख्य घटक है, ठीक है ना। तो केटी, पहली बात तो ये कीटोन है, इसका नाम एसीटोन है, जिसको नेल रिमूवर के लिए जो है यूज में लाती हैं लड़कियां, सबको पता होगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। एनरिको फर्मी ने किसका आविष्कार किया था? तो परमाणु रिएक्टर का आविष्कार एनरिको फर्मी के द्वारा किया गया था। मेरे भाई अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार फिर से कह रहा हूँ आपसे, वीडियो को जरूर लाइक कर देना, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। परमाणु रिएक्टर बता दिया, परमाणु रिएक्टर की खोज किसने की थी? एनरिको फर्मी ने। तो एनरिको फर्मी एक इतालवी अमेरिकी भौतिक वैज्ञानिक थे। 1942 में उन्होंने शिकागो पाइल वन बनाया था, जो कि दुनिया का पहला परमाणु रिएक्टर था। तो दुनिया का पहला परमाणु रिएक्टर कौन सा कौन सा था? शिकागो पाइल वन, ठीक है। उन्हें परमाणु युग के निर्माता के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न था, अशोकनगर किस नदी के किनारे स्थित है? अशोकनगर या गुना में से एक पूछा था, दोनों ही आपके सिंध नदी के किनारे हैं। तो अशोकनगर सिंध और बेतवा नदियों के बीच में स्थित है, ठीक है ना। ऑप्शन में अगर बेतवा बेतवा दी नहीं थी, सिंध नदी ही ऑप्शन में थी, तो सिंध नदी के किनारे अशोकनगर स्थित है। मुख्यतः जो अशोकनगर है आपका वो अपने शरबती गेहूं की वजह से फेमस है पूरे विश्व में, ठीक है ना, ना केवल भारत में, पूरे विश्व में फेमस है शरबती गेहूं के लिए। स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? कई <laughs> जितनी बार ये धड़कता है ना उतनी बार तो ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, कई बार हम इसको रिपीट करा चुके हैं। तो जो स्वस्थ मनुष्य का जो हृदय है वो बहत्तर बार धड़कता है एक मिनट में, ठीक है। अभी तीन चार दिन पहले भी इसको पूछा गया था। तो देखिए सामान्यतः मानव हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। स्पंदन दर हृदय गति एक मिनट में दिल की धड़कन की संख्या है। वयस्कों के लिए हृदय गति सामान्यतः साठ से सौ होती है, यानी कि ऐसा नहीं कि बहत्तर ही बार धड़केगा, साठ भी धड़क सकता है और सौ भी धड़क सकता है, ठीक है ना।
रनिंग करके आएंगे तो सौ धड़केगा, बहुत देर से आराम कर रहे हो तो साठ ही धड़क पाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। हृदय के अध्ययन को क्या कहते हैं? कल प्रश्न आया था, तो हृदय के अध्ययन को कार्डियोलॉजी कहा जाता है। ये साइंस और जीके के सारे प्रश्न जितने रिपीट हो रहे हैं ये उसी पंद्रह मार्च वाली वीडियो से रिपीट हो रहे हैं। देखिए एक सौ छह परमाणु भार किसका है? तो सीबोर्गियम नाम का एक तत्व है जिसका परमाणु भार एक सौ छह होता है। तत्व एक सौ छह उन दस तत्वों में से एक है। इस तत्व को सीबोर्गियम के नाम से भी जाना जाता है। इस तत्व का प्रतीक एस जी तथा परमाणु क्रमांक एक सौ छह होता है। आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन एनिलिडा संघ से संबंधित है? तो देखिए एनिलिडा को आमतौर पर खंडित यानी रिंग जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो एनिलिडा एनिलिडा संघ के ही होते हैं, ठीक है, के रूप में जाना जाता है। अधिक प्रसिद्ध एनिला के एनिलिडा के कुछ उदाहरण देखिए तो केचुए, सैंडवॉर्म, रैंगवॉर्म्स, ब्रिसल वर्म्स और जोंक शामिल है। ये जोंक वगैरह जो है वो एनिलिडा संघ के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है। एनिलिडा कक्षाओं में ओलिगोचाइटा, हिरदुनिया, पॉलीचेटा और ऑर्किनोलेडास भी शामिल है। बहुत खतरनाक खतरनाक नाम है भाई, ठीक है ना, देख लेना, ठीक है। ये सारे जो है वो एनिलिडा संघ के ही उदाहरण हैं। जेली फिश कई बार पूछा गया तो जेली फिश जो है वो आपका एनिलिडा का ही उदाहरण है। कई बार लोग भूल जाते हैं, फिश समझ करके इसको कुछ और लगा देते हैं, लेकिन जो जेली फिश है वो आपका एनिलिडा संघ का ही उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं। किस मिट्टी को स्वतः जुताई वाली मिट्टी कहा जाता है? तो काली मिट्टी जो होती है उसे स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहा जाता है। देखिए तो काली मिट्टी की प्रमुख विशेषता यह है कि इसमें जल धारण करने की सर्वाधिक क्षमता होती है। काली मिट्टी बहुत जल्दी चिपचिपी हो जाती है तथा सूखने पर इसमें दरारें पड़ जाती हैं। इसी गुण के कारण काली मिट्टी को स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहा जाता है। और आपके लिए प्रश्न ये बनेगा कि मालवा में सबसे ज़्यादा जो है काली मिट्टी पाई जाती है। इसके अलावा कपास की खेती सर्वाधिक किस मिट्टी में होती है? तो काली मिट्टी में ही सर्वाधिक कपास की जो है खेती होती है। सर्वाधिक जल संचित करने वाली मिट्टी कौन सी है? तो वो भी आपकी काली मिट्टी ही है। ये दो तीन प्रश्न आपकी काली मिट्टी से बनते हैं, इनको याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। केरल का कोई त्यौहार पूछा गया था और केवल केरल के ही राज्यों के नाम उसमें दिए हुए थे। देखिए केरल के कुछ प्रमुख त्यौहार हैं, उनके बारे में हम आपको बता देते हैं, ठीक है ना। देखिए ओणम है, सबसे प्रमुख जो है वो आपका ओणम है। तो ओणम केरल के सबसे प्रसिद्ध और रंगीन त्योहारों में से एक है। इस त्यौहार पर घरों को फूलों से सजाया जाता है। इसे थिरुवोनम के नाम से भी जाना जाता है। ये ओणम के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी हो गई। कुछ अन्य त्यौहार हैं, उनके नाम आपको हम बता देते हैं। देखिए त्रिशूरपुरम महोत्सव कहाँ पर होता है? ये केरल में होता है। केरल नाव त्यौहार जो है वो भी केरल में होता है। विशु महोत्सव केरल में होता है। अट्टुकल पोंगल महोत्सव कहाँ पर होता है? ये भी आपका केरल में होता है। और तेयम त्यौहार और गुरुवायूर महोत्सव ये दोनों आपके केरल में ही होते हैं। अच्छे से पढ़ करके जाएगा। केरल और कर्नाटक के जो नृत्य हैं वो आपसे जरूर पूछे यार, महोत्सव जो है वो आपके एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं। चलिए बात हिंदी की करते हैं। तो रस के उदाहरण देकर के रस के बारे में पूछा गया था। दो से तीन मुहावरे पूछे गए थे। दो से तीन समास जिसमें तत्पुरुष समास आज पूछा गया था, ठीक है ना। तत्सम तद्भव चार से पांच तत्सम तद्भव पूछे जा रहे हैं मेरे भाई। आज सुबह ही हमने तत्सम तद्भव की वीडियो अपलोड की है जिसमें एक ट्रिक हमने बताई है। उस ट्रिक के द्वारा मात्र तीन लाइन की वो ट्रिक है, वो तीन लाइन आप बस याद कर लीजिए। कितना भी खतरनाक तत्सम तद्भव हो आप उसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आज सुबह हमने वो वीडियो अपलोड की है, जाकर के जरूर देख लेना। तत्सम तद्भव बाय Success junction डालेंगे तो वो सामने आपके आ जाएगी, जिसमें तत्सम तद्भव और वाच्य दो टॉपिक को हमने कवर किया है। तत्सम तद्भव और वाच्य, इन दोनों टॉपिक जो दो खतरनाक टॉपिक हैं, कर्मवाच्य कर्तवाच्य कैसे पहचानें, वो भी ट्रिक हमने उसमें बताई है। आप आराम से जाकर के वो वीडियो देख सकते हैं, आज सुबह ही हमने अपलोड की है, ठीक है।
चलिए, वर्तनी शुद्धि से तीन से चार प्रश्न थे, पर्यायवाची से दो से तीन प्रश्न, कर्मवाचक और भाववाचक के बारे में पूछा गया था, तीनों कर्मवाचक, अर्थवाचक, भाववाचक आज सुबह ही हमने पढ़ाया, आप जाकर के देख लीजिएगा, ठीक है। शुद्ध अशुद्ध वाक्यों के बारे में पूछा गया था और वाक्यों को क्रम में लगाने के पांच प्रश्न लगभग वाक्यों को क्रम में लगाने के लिए आज आए थे हिंदी में भी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है। अगला देखिए तो कंप्यूटर में आज एम एस डॉस से प्रश्न पूछा गया था, जावा और सी प्लस प्लस कैसी लैंग्वेज है, तो हाई लेवल लैंग्वेज है, ये ऑप्शन दिया हुआ था। स्प्रेड सीट से प्रश्न पूछा गया था, एस रैम का फुल फॉर्म पूछा गया था, स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी जो है वो एस रैम का फुल फॉर्म होता है। नेटवर्किंग से भी आज प्रश्न पूछे गए थे कि चार से पाँच जो कंप्यूटर होते हैं उनको जोड़ने के लिए किसका यूज किया जाता है, ये आज पूछा गया था, ठीक है। मल्टीटास्किंग से प्रश्न था, लोटस ट्वेल्व क्या है ये पूछा गया था, एम एस वर्ड से दो से तीन प्रश्न और मेमोरी से दो प्रश्न और वायरस से भी एक से दो प्रश्न थे। इनपुट आउट के भी प्रश्न, इनपुट आउटपुट के भी प्रश्न आ रहे हैं, तो परेशान मत होइएगा। कंप्यूटर जो है उसमें चार से पाँच प्रश्न ही हैं जो खतरनाक आ रहे हैं, बाकी सब आपके लेवल का ही आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते बात करते हैं मैथ्स की, तो प्रॉफिट लॉस से तीन प्रश्न आए थे मैथ्स में, बॉडमास के दो प्रश्न, सी I S I से सबसे ज़्यादा प्रश्न आ रहे हैं, सी I S I के पाँच प्रश्न आ रहे हैं। वो प्रश्न ऐसे आ रहे हैं, मान लीजिए कि जैसे दो सालों का जो अंतर वाला होता है, दो से तीन साल, वो अंतर वाले प्रश्न आ रहे हैं। इसके अलावा पाँच सालों में छः सौ सत्तर रुपये हो जाती है, आठ सालों में इतनी हो जाती है, तो बताइए कि इसका मूलधन क्या है। ऐसे वाले जो प्रश्न है सी I S I में बहुत देखने को मिल रहे हैं, तो प्रैक्टिस करके जाइएगा। चार प्रश्न आए परसेंटेज के थे, सिंप्लीफिकेशन के दो प्रश्न, रेशियो का एक प्रश्न, ट्रिग्नोमेट्री से भी एक प्रश्न पूछा गया था, डिस्काउंट के भी दो से तीन प्रश्न देखने को मिले हैं, प्रायिकता का एक प्रश्न, अलजबरा का एक प्रश्न और L C M S C F का भी एक प्रश्न देखने को मिला है। मैथ सबसे ज़्यादा आपके एग्जाम में पूछी जा रही है। बात करते हैं रीजनिंग की, तो रीजनिंग में सबसे ज़्यादा आपके आज मिसिंग नंबर देखने को मिले थे। हाँ, एक बात और बहुत महत्वपूर्ण बात है, अच्छे से सुन लीजिए। जो आपकी सिटिंग अरेंजमेंट आ रही है आपकी रीजनिंग में, वो बहुत बड़ी बड़ी सिटिंग अरेंजमेंट दे रहे हैं, ठीक है ना, और प्रश्न उसमें से एक ही पूछ रहे हैं। तो आप सिटिंग अरेंजमेंट को सॉल्व करने से पहले एक बार ये देख लेना कि उसमें प्रश्न पूछा भी है कि नहीं पूछा है, क्योंकि सिर्फ एक प्रश्न पूछ रहे हैं और लगभग डेढ़ डेढ़ पेज की जो है सिटिंग अरेंजमेंट दे रही है। मैं आपसे यही कहूँगा कि उसको स्किप करके आगे निकल जाइएगा। अगर बड़ी सिटिंग अरेंजमेंट दिखती है स्किप कीजिए, आगे निकल जाइए। लास्ट में समय बचे तो ही उसको वापस लौट करके सॉल्व करना है, नहीं तो आपका समय खा जाएगी। यही काम जो है यहाँ पर इस बार रीजनिंग में थोड़ा सा परिवर्तन देखने को मिला है, ठीक है। ब्लड रिलेशन के दो प्रश्न हैं, सिटिंग के तीन प्रश्न हैं, मिरर इमेज का एक प्रश्न आया था, एक प्रश्न आपका क्लॉक से भी आया था, ठीक है ना, उसके बाद में संपाति वाला आया था, नंबर सीरीज के तीन प्रश्न थे, एनालॉजी से भी दो से तीन प्रश्न आ रहे हैं और नेक्स्ट इमेज के दो से तीन प्रश्न देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं प्रबंधन की, तो आज संगठन से बहुत ज़्यादा प्रश्न आए थे, पांच प्रश्न आज आपको संगठन के ही देखने को मिले हैं। फेयोल थ्योरी से प्रश्न था, बर्नॉट का क्या कथन है ये पूछा गया था, एक प्रश्न आपका प्रबंधन से था, दो प्रश्न आपके मार्केटिंग से पूछे गए थे और जो लॉजिकल वाले होते हैं तीन से चार प्रश्न लॉजिकल का आज पूछा गया था। तो लॉजिकल वाली वीडियो अपलोड कर दी है हमने पहले ही, बहुत पहले, case study by success junction, तो आप वहाँ देख करके जाएंगे तो आप लॉजिकल प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है वो आप उसमें सीख लेंगे, ठीक है। बात करते हैं इंग्लिश की, तो छः से सात पी क्यू आर एस आज आए थे, बोथ टाइप के, दोनों टाइप के थे, और जिन्होंने हमको ये प्रश्न सेंड किया है राहुल जी ने, उन्होंने सारे के सारे P Q R S solve कर लिए हैं। उन्होंने ये भी बताया कि सर जो आपने पी क्यू आर एस की ट्रिक बताई थी उससे बहुत सारे पीक्यूआरएस को सॉल्व करने में मुझे मदद मिली है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, ठीक है ना। ये उन्होंने स्पेशली कमेंट बॉक्स में कमेंट किया है, टेलीग्राम चैनल में वो कमेंट जो उन्होंने हमको व्हाट्सएप पे मैसेज किया है, वो मैसेज हम टेलीग्राम चैनल पर इसका स्क्रीनशॉट भी आपको दिखा देंगे, ठीक है। तो पीक्यूआरएस की वीडियो हमने अपलोड की है, दो वीडियो अपलोड की है, एक तो एडवांस लेवल की और एक नॉर्मल लेवल की। दोनों वीडियो आपको देख करके जाना है। PQRS by success junction search करेंगे आपको मिल जाएगी, ठीक है। एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस के पांच प्रश्न हैं, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस की भी दो वीडियो हमने अपलोड की है, एक एडवांस लेवल की एक नॉर्मल, उसकी भी दोनों वीडियो आपको देख करके जाना है। और नरेशन की, नरेशन भी पाँच नंबर का लगभग आया है, तो नरेशन की भी हम दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। ये तीनों टॉपिक अगर आप देख करके जाते हैं तो लगभग आपका इंग्लिश में छः पाँच ग्यारह और पाँच सोलह प्रश्न आपके लगभग लगभग आपके क्लियर हो जाएंगे। ये तीनों वीडियो देख करके जाएगा, लगभग पाँच छः वीडियो हैं, ये तीन जो पाँच छः वीडियो हैं इनको देख करके जाएगा। मैं गारंटी लेता हूँ एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा, जैसे कि आज राहुल जी का एक भी प्रश्न गलत नहीं हुआ पीक्यूआरएस का, ठीक है। चलिए एरर की बात कर लेते हैं, तो आज दो से तीन एरर भी देखने को मिले थे, ठीक है ना। उसके अलावा मिसपेल्ड के भी प्रश्न थे, ईडीएम्स के दो थे और सिनो एंटो भी दो दो प्रश्न सिनो एंटो के थे। सिनो एंटो की वीडियो अपलोड कर चुके हैं, सर्च कर लेंगे आपको मिल जाएगी, ठीक है। ओवरऑल सब्जेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो मैथ रीजनिंग को मिलाकर के सत्तर प्रश्न आए थे, साइंस और जीके को मिलाकर के चालीस प्रश्न, इंग्लिश के पूरे पच्चीस थे, मैनेजमेंट के अठारह प्रश्न थे, हिंदी के पच्चीस, कंप्यूटर के आज बाईस प्रश्न देखने को मिले हैं। इसके अलावा बात करते हैं कि आज हमको पांच टॉप स्कोरर कितने कितने नंबर मिले हैं। तो सबसे पहले हमको एक सौ छियालीस टॉप स्कोरर मिला है, उसके बाद एक सौ तैंतालीस, फिर एक सौ चालीस, एक सौ छत्तीस, एक सौ पैंतीस, ये आज हमको टॉप स्कोर मिले हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि आज का जो आपका कट ऑफ है आज की शिफ्ट का, वो एक सौ चालीस प्लस रह सकता है नॉर्मलाइजेशन के बाद में। यानी कि जो लोग एक सौ तीस के प्लस में हैं वो अपने आप को सेफ जोन में समझ सकते हैं, क्योंकि इसमें पाँच से दस नंबर बढ़ने की संभावना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, ये टेलीग्राम चैनल आप जरूर ज्वाइन कर लेना। Success junction सर्च करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम पर जाकर सर्च करेंगे तो ठीक है ना, उसको ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। उसी के अंदर एक और चैनल है Success junction लाइव, उसको भी ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर हम जो ऐप्स वगैरह डालते रहते हैं जिससे कि आपकी मैथ की प्रैक्टिस काफ़ी तेज हो सके। इसके अलावा वहाँ पर आपको पूरी की पूरी किताबें मिल जाती हैं पीडीएफ फॉर्म में, बहुत सारी मैथ की किताबें वहाँ पर डली हुई हैं, मैथ की इंग्लिश की बहुत सारी किताबें पीडीएफ फॉर्म में डली हैं, ठीक है। प्रबंधन की पीडीएफ फॉर्म में किताब डली है, तो आप जाकर वहाँ के फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हैं उन किताबों को और अपनी तैयारी कर सकते हैं। एमपीएसआई और आपका वन रक्षक वगैरह जो है कि इसकी क्लास जो है पच्चीस तारीख से शुरू होने वाली है, ठीक है। फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्ज आपका नहीं लगेगा। सुबह शाम दो टाइम क्लास चलेगी, ठीक है। इसके बारे में हम आपको बाद में पूरा एक डिटेल में आपको जानकारी दे देंगे कि कैसे कैसे क्या क्या हम यहाँ पर लेकर के चलेंगे, आपकी बेहतरीन तैयारी कराएंगे वन रक्षक की, जेल प्रहरी की और आपकी एमपी पुलिस और एमपीएसआई की, ठीक है। बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, निष्फिक्र रहिएगा, बेहतरीन तैयारी लेकर के चलेंगे, ठीक है। बाकी आपको हमसे कोई प्रश्न पूछना है, कोई जानकारी लेनी है तो आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिस्टर अतुल एट हंड्रेड के नाम से हम इंस्टाग्राम पर हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कीजिए, कोई भी जानकारी आपको लेनी है आप डायरेक्ट हमसे वहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी मेरे भाई वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेना। और कल कौन सा सब्जेक्ट लेकर के आना है, कौन सी वीडियो जो है लेकर के आना है, फिर कौन से सब्जेक्ट के बारे में आपको जानकारी लेनी है, क्या पढ़ाना है कल सुबह वाली क्लास में, ये कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट कर देना, वही टॉपिक हम आपका कल करा देंगे, ठीक है। चलिए जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।